आज मई दिवस से मैं इस आउसर पर प्रदेश के अपने सभी कामगार और सर्मिकों को हिर्दे से वधाई देता हूँ लॉकडाउन के दोरान आधने प्रधान मंत्री मोधी जी के नित्रतों में पुरे देश के अंदर प्रधान मंत्री गरीब कल्यान पैकेज के माध्यम से 80 करोड नागरिकों को एक लाग सत्तर हजार करोड रुपे की गरीब कल्यानकरी योजनाओं के साथ आच्छातित करने का कारे हुआ है इसमें कामगार है, सरमिक है, किसान है, युवा है उद्योग में काम करने वाला जो हमारा सरमिक है ये सभी लोग इस योजना से आच्छातित हुए है बहुत सारी ऐसी योजनाएं गोशित हुई हैं जो एक गरीब के लिए, एक किसान के लिए, एक मुस्दूर के लिए, एक कामगार के लिए अत्यन तुम्हत्वपून है और आधनी प्रधान मंत्री जी की पेंड़ा से उत्तर प्रदेश के अंदर, हमारी सरकार ने अपने सरकार ने यहाँ पर निर्माण सर्मिकों के लिए, डेली कमाने वाले ठेला, खोमचा, रेडी, हीर इक्सा, रिक्सा, कुली, पलेदार, ग्रामिन और सहरी छित्र में फिश्वक्रमा सरम सम्मान से आच्छातित होने वाले 16 काटेगरी के कामगारों के लिए, धोबी है, मोची है, नाई है, सुनार है, कुमार है, राजमिस्त्री है, इन सभी प्रकार की जो काटेगरी है, इन सब को हमने भरन पोशन भत्ता देने क की विवस्ता की और सफ़ता पुर्वग अब तक 30 लाग ऐसे सभी निर्मान सर्मिकों के साथ साथ अन्य सभी सर्मिकों को इस सुवधाय उपलब्द कराई हैं, आज मुझे पताते वी प्रसंता है कि हम एक बार फिर से अपने 30 लाग इस सर्मिक वर्ग को फिर से दूसरी बा भरन पोषण भट्ता की रासी जारी कर रहे हैं, मैं इस सोसर पर अपने सभी कामगार और सर्मिक बंधों को इर्दै से बधाई देता हूं, सरकार उनके रोजगार के लिए, उनके सुरक्सा के लिए, उन्हें हर प्रकार की समाजिक सुरक्सा देने, भरन पोषण की भट्ता की विवस्ता करने के लिए पूरी तरह प्रतिबद्ध है इसके साथ ही आज हम 18 करोड़ लोगों को पॉर्टिबिलिटी के माध्यम से खाद्यान उपलब्द कराने की कारियोशना को भी आगे बढ़ा रहे हैं हमने अब तक दो चर्णों में 18-18 करोड़ लोगों को उत्तरप्रदेश के अंदर खाद्यान उपलब्द कराया है पहले चर्ण में उत्तरप्रदेश से जुड़े हुए जो हमारे कामगार थे जो सर्मिक थे मन्रेगा के मजदूर थे अन्य नागरिक थे इन सब लोगों को खाद्यान उपलब्द कराया गया दोस्टे चर्ण में भारत सरकार की योजना के अंतरकत में सुलक खाद्यान उपलब्द कराया आज फिर से हम लोग अपने उत्तरप्रदेश के सभी 18 करोड न समबर है तो उसके माद्यम से वहां पर भी इपॉस मशीन के माद्यम से अपना खाद्यान वहां के कोटे की दुकान से भी ले सकता है और अगर वह वापस उत्तरप्रदेश में आया है तो उत्तरप्रदेश में उसको रासनकार से मिलेगा अगर रासनकार नहीं बन पाया है तो प्रते एक जन्पत प्रसासन को इस बात के लिए निर्देश दे गए हैं कि वहाँ उन लोगों के लिए रासनकाड बनाएं और उन्हें खाद्यान उपलब्ध करवाने का कार यूद दस्तर पर करें जिन्हें अभी तक रासनकाड नहीं बन पाया है उन्हें हम SDRF के अंतर कोरटाइन में हो इन सभी के लिए हर प्रकार की विवस्ता प्रदेश सरकार ने की है हर एक नागरिक की सुरक्सा हर एक कामगार और सरमिक की पूरी सुरक्सा सामाजिक सुरक्सा आर्थिक सुरक्सा रोजगार की सुरक्सा के लिए सरकार पूरी प्रतिबत्ता के साथ कारे कर आप सब के प्रिश्रम से आगे बढ़ने के लिए हमको एक ताकत देगा मैं आप सब का विनंदन करता हूँ आप सब को मई दिवस की बधाई देता हूँ धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन जरू पेस करें हमारी निव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए